रामकृष्ण संघ के संन्यासियों का दिव्य जीवन, उनतीसवां संस्करण, मई 2018। स्वामी भास्करानंद जी द्वारा लिखित एवं ब्रह्मचारी चिदात्म चैतन्य द्वारा अनुवादित। स्वामी जगदानंद, एक आदर्श संन्यासी। स्वामी जगदानंद अठारह से उन्नीस सौ इक्यावन श्री माँ शारदा देवी के शिष्य थे। वे अपने पूर्वाश्रम के जीवन में विवाहित थे और शिलोंग के एक सरकारी उच्च विद्यालय में कार्य कर चुके थे। एक बार वे किसी का श्री रामकृष्ण वचनामृत पर प्रवचन सुनने के लिए गए। वचनामृत में श्री रामकृष्ण आध्यात्मिक जीवन में त्याग की आवश्यकता के विषय में उपदेश दे रहे थे। उन शब्दों ने उनको अत्यधिक प्रेरित किया और वे अंत में रामकृष्ण संघ में साधु के रूप में सम्मिलित हो गए। जब वे संघ में थे, उन्होंने तीव्र आध्यात्मिक साधना के द्वारा एक उच्च आध्यात्मिक अवस्था प्राप्त की थी। श्री माँ शारदा देवी ने उनके संबंध में कहा था, वह योग भ्रष्ट ऋषि है। वह व्यक्ति जिसके पूर्व जन्म में बिना ईश्वरानुभूति किए ही मृत्यु हो गई हो। जगदानंद महाराज स्वभावतः शांत एवं गंभीर रहते थे और सामान्यतः अपने विचार में मग्न रहना पसंद करते थे, लेकिन वे शास्त्रों के अच्छे ज्ञाता भी थे और जो कोई भी उनके साथ शास्त्रीय विषयों पर वार्तालाप करना चाहता था, वे उसे आनंद से सहायता करते थे। यद्यपि वे शास्त्र पारंगत थे, लेकिन मिथ्या पांडित्यपूर्ण अहंकार से मुक्त थे। एक बार कुछ पंडित उनके पास शास्त्र चर्चा करने के लिए आए। चर्चा के दौरान उन लोगों ने महाराज के साथ तर्क वाद विवाद करना आरंभ कर दिया और किसी विशेष उदाहरण की व्याख्या पर कुछ आपत्ति की। स्वामी जगदानंद जी ने विनम्रता पूर्वक उनके पक्ष का खंडन किया। उसके बाद पंडित वृंद महाराज को धन्यवाद देकर चले गए, लेकिन उन लोगों के पांडित्यपूर्ण अहंकार को चोट पहुँची थी। दो या तीन दिनों के बाद वे लोग पुनः आए और महाराज से कहा, महाराज, हम लोग आपके साथ कुछ और शास्त्रीय चर्चा करने के लिए आए हैं। अपनी बौद्धिक श्रेष्ठता को सिद्ध करने के लिए वे लोग इस बार अच्छी तरह से अध्ययन करने आए थे।
जगदानंद महाराज ने उन लोगों के आने के उद्देश्य का अनुमान लगा लिया। उन्होंने उन लोगों को हाथ जोड़कर प्रणाम करते हुए कहा, आप सबका हार्दिक स्वागत है, लेकिन शास्त्र चर्चा करने की अब और अधिक आवश्यकता नहीं है। मैं स्वीकार करता हूँ कि पूर्व में हम लोगों के बीच हुए शास्त्र चर्चा में आप लोग विजयी हुए और मैं हार गया। स्वामी जगदानंद को किस प्रकार श्री माँ शारदा देवी से दीक्षा प्राप्त हुई थी, इस संबंध में स्वामी बोधात्मानंद से मैंने विलक्षण घटना सुनी थी। संन्यासी होने के पूर्व जगदानंद महाराज की मंत्र दीक्षा हुई थी। वे और उनके एक घनिष्ठ मित्र श्री माँ के पास गए और दोनों ने दीक्षा के लिए प्रार्थना की। श्री माँ ने जगदानंद को एक किनारे ले जाकर कहा, बेटा, तुम और तुम्हारा मित्र दोनों पूर्व जन्म में एक स्थान पर थे। इस समय भी एक ही स्थान पर आ गए हो। पूर्व जन्म में तुम्हारा मित्र तुम्हारा गुरु था और तुम उसके शिष्य थे। यदि तुम मुझसे दीक्षा लेना चाहते हो तो तुम्हें पहले अपने मित्र से अनुमति लेनी होगी। स्वामी जगदानंद ने अपने मित्र से अनुमति मांगी, लेकिन उनके मित्र ने ऊपरी तौर से जगदानंद को परेशान करने के लिए तुरंत अनुमति नहीं दी। जो भी हो, उन्होंने बाद में अनुमति दे दी थी। तत्पश्चात श्री माँ ने उन दोनों को मंत्र दीक्षा प्रदान की। दीक्षा के उपरांत माँ ने जगदानंद से कहा, तुम पूर्व जन्म में ऋषि थे और पुनः वही हो गए हो। स्वामी प्रणवात्मानंद महाराज ने स्वामी जगदानंद महाराज के संबंध में हम लोगों को निम्नलिखित संस्मरण सुनाया था। स्वामी जगदानंद को जैसा कि मैं जानता था, वे अत्यंत प्रेमिक और स्नेही साधु थे। बाह्य दृष्टि से वे अल्पभाषी एवं गंभीर दिखते थे, लेकिन उनका हृदय प्रेम एवं सहानुभूति से परिपूर्ण था। जब मैं बेलूर मठ में संघ में सम्मिलित हुआ, तब मेरी आयु बहुत कम थी। मेरे प्रवेश करने के कुछ ही दिनों बाद मुझे स्वामी जगदानंद महाराज के साथ ट्रेन से कहीं जाना पड़ा। यह यात्रा लगभग तीन घंटे की थी। जिस कोच में हम लोग प्रवेश किए, वह यात्रियों से खचाखच भरा था। जगदानंद महाराज को बैठने के लिए स्थान मिल गया, लेकिन मुझे खड़ा रहना पड़ा।
जगदानंद महाराज ने मुझे अपनी गोद में बैठने के लिए कहा। मैंने इसका प्रबल विरोध किया, लेकिन मेरे विरोध के बावजूद उन्होंने मुझे अपनी गोद में बैठने के लिए सहमत कर लिया। मैं पूरे तीन घंटे उनकी गोद में बैठा रहा, जब तक कि हम अपने गंतव्य स्थान पर नहीं पहुँच गए। उन्होंने अपने छोटे संन्यासी भाई की परेशानी का कैसे अनुभव किया, यह घटना उसका उदाहरण है। एक अन्य उदाहरण है। मैं उस समय स्वामी जगदानंद महाराज के साथ कश्मीर की यात्रा कर रहा था। तब हम दोनों तीर्थ यात्रा पर थे और हम लोगों को अत्यंत ठंड के मौसम में मीलों पैदल चलना पड़ा था। इसके कारण ऐसा लगता था कि मेरे हाथों की बहुत सी शक्ति चली गई। उनमें बहुत दर्द होने लगा। मैं अपने हाथों को अपने कंधों पर नहीं ले जा पा रहा था। इससे जगदानंद महाराज बहुत चिंतित हो गए। हम लोग कश्मीर के अल्प जनसंख्या वाले पहाड़ी क्षेत्रों से जा रहे थे। महाराज ने गठिया के लिए कुछ औषधीय तेल और कुछ बाघ की चर्बी जो जोड़ों के दर्द के लिए आरामदायक मानी जाती है, को ग्रामीणों से प्राप्त किया। तदनंतर महाराज उससे मेरे हाथ और कंधों की मालिश करने लगे। हमारे संघ में कनिष्ठ साधुओं द्वारा वरिष्ठ साधुओं की सेवा की अपेक्षा की जाती है, किंतु उन्हें वरिष्ठ सन्यासियों से सेवा नहीं लेनी चाहिए। अतः मैंने बारंबार जगदानंद जी से कहा, महाराज, आप मेरी मालिश मत कीजिए, मुझे स्वयं करने दीजिए। लेकिन उन्होंने मेरी एक भी बात नहीं सुनी। जब तक मैं स्वस्थ नहीं हो गया, तब तक वे मेरे हाथ की कई दिनों तक नियमित मालिश करते रहे। मैंने जो प्रेम और स्नेह उनसे प्राप्त किया, उसको विस्मृत करना मेरे लिए बहुत कठिन है। उन दिनों हमारे आश्रमों में बहुत साधारण भोजन मिलता था। भोजन में विरले ही कभी दूध मिलता था। वरिष्ठ सन्यासियों को रात में कभी-कभी दूध दिया जाता था। एक दिन भोजन कक्ष में मैं जगदानंद महाराज के पास बैठा था। जब उनको एक गिलास दूध दिया गया तो उन्होंने अविलंब उसे मुझे दे दिया तथा उसको पीने के लिए मुझ पर दबाव देने लगे। यद्यपि वे सदैव दूसरों की सेवा करने के लिए उत्सुक रहते थे, लेकिन स्वयं किसी दूसरे से सेवा लेना पसंद नहीं करते थे।
वे ध्यान परायण थे, लेकिन मैंने कभी भी उनको दिन में आसन लगाकर ध्यान करते हुए नहीं देखा। जब कोई संन्यासी या भक्त उनसे मिलने के लिए आता तो वे उनसे सामान्य रूप से वार्तालाप करते थे, लेकिन जैसे ही वे लोग चले जाते, वे अपनी आंखें बंद कर पुनः ध्यान मग्न हो जाते। यदि पुनः कोई उनसे भेंट करने आता तो वे फिर से आंखें खोलते और उससे आवश्यकतानुसार वार्तालाप करते। जब वह व्यक्ति वहां से चला जाता तो वे पुनः अपनी आंखें बंद कर ध्यान में लीन हो जाते। इस प्रकार वे संपूर्ण दिन अंतर्विराम ध्यान किया करते थे। उनके बारे में स्वामी शिवानंद महाराज ने कहा था, वे समाधि अनुभूति करने वालों में से एक है। उनकी महासमाधि की घटना भी अद्भुत थी। मृत्यु के कुछ देर पहले असहनीय कष्ट के कारण वे कुछ समय के लिए अचेत हो गए थे। बाद में सचेत होने पर एक सच्चे अद्वैतवादी की भांति वे उच्च स्वर में कहने लगे, मैं शरीर नहीं हूँ, मैं प्राण नहीं हूँ, मैं मन नहीं हूँ, मैं इंद्रिय नहीं हूँ, इत्यादि। अंत में उन्होंने अहम ब्रह्मास्मि, मैं ब्रह्म हूँ कहकर शरीर त्याग दिया। जय श्री रामकृष्ण।